तो दोस्तों पीटीटी एग्जाम 2022 की Fees Refund को लेके आप सबके लिए एक Latest Update आया है और Latest Update ये कि PTET 2022 की Fees Refund की प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। जी हां, लेकिन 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 Fees Refund को लेके पीटीटी के द्वारा इस बार एक बड़ा बदलाव किया गया है। उस बदलाव के बारे में तो इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं, लेकिन इसी के साथ साथ Fees Refund को लेके कुछ खास जानकारी है वो भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ है वो आप बने रहिए। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj School Help YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अपने राजस्थान में पीटीटी एग्जाम 2022 की Fees Refund को लेके पीटीटी के द्वारा 14 जनवरी 2023 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था और उसमें यह कहा गया था कि ये जो Fees Refund की जो प्रोसेस है वो 21 से लेके 27 जनवरी 2023 के बीच में है वो शुरू होगी, यानी इस डेट के बीच में पीटीटी रिफंड के लिए आपको आवेदन करना था। लेकिन अचानक से पीटीटी के द्वारा ये Fees Refund की जो प्रोसेस है वो कुछ समय के लिए या कुछ दिनों के लिए रोक दी गई थी। अब ये रोकने का क्या कारण है, अगर इस बारे में आपको जानना है तो इसके लिए हमने अलग से वीडियो बना रखी है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन एक बार फिर से पीटीटी 2022 की Fees Refund की प्रोसेस है वो शुरू हो गई है। चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आप Fees Refund के लिए कब से लेके कब तक आवेदन कर सकते हो। दोस्तों पहली बात यह है कि Fees Refund के लिए केवल और केवल आपको ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा और ये जो आवेदन है वो 8 फरवरी से लेके 15 फरवरी 2023 के बीच में आपको करना पड़ेगा। तो यहां पे आपको कहना चाहूंगा कि लास्ट डेट का इंतजार किए बगैर ही आपको यह आवेदन करना है। लेकिन जानकारी यह भी है कि डेट है बाद में बढ़ाई जाएगी, लेकिन मैं आपको यह नहीं कहूंगा कि आपको बाद में आवेदन करना है, आपको 15 फरवरी से पहले पहले ही आवेदन करना है। अब देखिए Fees Refund के काफी सारे नियम हैं, काफी सारे दस्तावेजों की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है। अगर इनके बारे में आपको जानना है तो इन सब की जो जानकारी है, Fees Refund के जितने भी रूल हैं, नियम हैं, उनकी जानकारी मैं पहले वाले वीडियो में दे चुका हूं। फालतू में इस वीडियो में बताने का कोई मतलब नहीं है, तो वो वीडियो देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए पीटीटी की कुछ खास बातें हैं जो Fees Refund को लेके, वो आपके साथ मैं जरूर शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हमारे साथी हैं जिन्होंने कई बार मुझसे पूछा भी है कि सर हम जो बीएड है वो नहीं करना चाहते हैं, हालांकि हमारा जो नंबर है वो किसी बीएड कॉलेज में आ गया, हमने वेरीफाई करा दिया, तो क्या हमें फीस रिफंड होगी या नहीं होगी। अब दोस्तों इसकी जानकारी तो मैं आगे देने वाला हूं, लेकिन इससे पहले इस बार जो बड़ा जो परिवर्तन हुआ है, खास परिवर्तन हुआ है, जो यहां पे देखिए तीन जन, तीन फरवरी 2023 को जो पीटीटी के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें यह कहा गया है कि जो फीस रिफंड है अब यहां पे जो कैंडिडेट है या फिर उसके जो माता पिता हैं, भाई बहन हैं, या जिस समय उन्होंने आवेदन किया था और आवेदन के समय जिस बैंक अकाउंट से उन्होंने पैसे दिए थे पीटीटी को या ऑनलाइन कटवाए थे, उसी बैंक अकाउंट में आप फीस रिफंड की प्रोसेस के लिए आवेदन कर सकते हो। हालांकि पहले क्या था, पहले यह था कि जो फीस रिफंड है वो केवल और केवल कैंडिडेट के बैंक खाते में ही आएगी, उसके माता पिता, रिश्तेदार, भाई बहन के अकाउंट में नहीं आएगी। तो ऐसे में इस बार ये बड़ा परिवर्तन किया है। अब चाहो तो आप अपने खुद के अकाउंट में भी जो फीस रिफंड है वो मंगवा सकते हो, या फिर केवल अपने माता पिता के अकाउंट में आप मंगवा सकते हो, या फिर जिस समय आपने आवेदन किया था और जिस समय पीटीटी की जो काउंसलिंग के लिए पांच हजार रुपये या बाईस हजार रुपये आपने जमा करवाए थे, तो उस अकाउंट में आप रिफंड करवा सकते हो, लेकिन जिम्मेदारी आपकी रहेगी। क्योंकि देखने में ऐसा आया था, पहले की मैं बात आपको बता रहा हूं कि काफी सारे जो ई मित्र वाले थे उन्होंने अपना अकाउंट लगवा दिया और सामने वाले कैंडिडेट को बोल दिया कि पैसा नहीं आए। तो आप अपनी जिम्मेदारी के साथ है बैंक अकाउंट दीजिएगा। और मैं आपको ये राय दूंगा कि अगर आपका खुद का अकाउंट है तो खुद के अकाउंट की डिटेल आपको देनी है, अगर खुद का नहीं है तो अपने माता पिता के अकाउंट की डिटेल आपको देनी है। तो ये बड़ा परिवर्तन हुआ है। तो यहाँ पे काफी सारे जो कैंडिडेट का ये सवाल था कि ये ऐसा क्यों कर रही है, तो यहाँ पे आपको छूट है वो मिल गई है। चलिए अब मैं वो कॉलेज वाली बात आपको बताता हूं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जो कैंडिडेट हमारे साथी हैं कि उनका जो नंबर है बीएड में आ चुका है, बाईस हजार रुपए की राशि वो भी जमा करवा दी, लेकिन वो चाहते हैं कि हम किसी दूसरी कॉलेज में हमारा बीएड में नंबर आ गया है, या फिर आपको पता है कि जो बीएसटीसी की जो प्रोसेस है वो भी चल रही है, तो ऐसे में वो बीएसटीसी करना चाहते हैं, जो से अपन प्री डीएलडी एग्जाम बोलते हैं वो करना चाहते हैं। तो ऐसे केस में क्या हमें फीस रिफंड होगी या नहीं होगी? तो दोस्तों मैं आपको कहना चाहूंगा, देखिए अगर आप बीएड नहीं करना चाहते हो तो सबसे पहले तो आपको जिस कॉलेज के अंदर आपका बीएड में नंबर आया वहां से आपका जो एडमिशन है वो आपको कैंसिल करवाना पड़ेगा, और कैंसिल करवाने के लिए केवल और केवल आपको उसी कॉलेज में जाना पड़ेगा। यहां पे देखिए इंटरनल बात मैं आपको बताऊं तो जो बीएड कॉलेज वाले जो होते हैं वो ऐसे में किसी कैंडिडेट का जो एडमिशन है वो कैंसिल नहीं करते हैं, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि जितनी सीटों पे हमें यहाँ पे कैंडिडेट मिले हैं वो सभी हमारे पास आए, क्योंकि सभी उनके पास आएंगे ना तो ही तो उनको पैसा वो मिलेगा ना। तो ऐसे में वो नकारेंगे आपको। लेकिन फिर भी अगर आपके सामने बड़ी समस्या है, दिक्कत है, आप अपना बीएड का जो एडमिशन कैंसिल करवाना चाहते हो तो ये आपके पास अधिकार होता है कि आप करवा सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको जो बीएड कॉलेज है उससे आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। कोई भी एक उचित कारण बताते हुए उनसे आपको निवेदन करना है। जैसे वो आपका निवेदन एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उसके बाद जो बीएड वाले हैं वो पीटीटी को सूचित करेंगे, आपको नहीं करना है, कॉलेज वाले सूचित करेंगे कि भैया ये जो कैंडिडेट है ये कैंसिल करवाना चाहता है, तो फिर इधर से पीटीटी वाले उनको अनुमति देंगे और फिर यहाँ पे भैया जो प्रवेश है उसको रद्द करने या कैंसिल करने का एक सर्टिफिकेट है वो आपको दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक उचित कारण होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे देखिए मैं आपको कहना चाहूंगा, काफी सारे ऐसे जो कैंडिडेट हैं कि जिनका एडमिशन फाइनल हो चुका है, तो देखिए ऐसे जो कैंडिडेट हैं उनको तो फीस रिफंड नहीं होगी, लेकिन अगर मान लीजिए ये जो किसी दूसरी कोई यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी में आप आगे की जो कक्षा है वो अध्ययन कर रहे हो, आपको ऐसा लग रहा था कि बीएड में हमारा नंबर नहीं आया था, बाद में आपने पैसे भी जमा करवा दिए, आपने एडमिशन भी ले लिया, लेकिन उससे पहले आपने किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में जाकर के, अ, 2 ईयर की या 4 ईयर की जो बीएड है उसके लिए आवेदन कर दिया, वहां पे आपका नंबर आ गया और आप ये चाहते हैं कि मैं वहां पे बीएड करना चाहूंगा, ये जो पीटीटी के द्वारा या फिर अपने राजस्थान की ये जो कॉलेज है या फिर ये जो पूरी प्रोसेस है मैं यहां नहीं करना चाहूंगा। तो ऐसे में देखिए जिस कॉलेज के अंदर आपने एडमिशन लिया है, चाहे वो कॉलेज हो सकती है, फॉर एग्जांपल जैसे आपने बीए कंप्लीट कर ली है या फिर आप ट्वेल्थ पास हो, अगर आप कॉलेज करना चाहते हो और वहां पे आपने एडमिशन ले लिया, बीएड अब नहीं करना चाहते हो, तो जिस कॉलेज के अंदर आपने एडमिशन लिया है और जो आपने पैसे वहां पे जमा करवाए हैं उसका एक जो प्रूफ है आपको रिफंड जब ऑनलाइन आवेदन करोगे ना उस समय आपको देना पड़ेगा, तो ही आपकी जो फीस है वो रिफंड हो सकती है। हालांकि ऐसे नहीं अपने मन मर्जी से कर लिया कि नहीं मैं तो बस बीएड करना ही नहीं चाहता, कॉलेज काफी दूर है, नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा। ऐसे में हाँ ये हो सकता है कि मान लीजिए आपने अपवर्ड मूवमेंट के बाद अपवर्ड मूवमेंट के लिए आवेदन किया था और उसके बाद आपको कोई भी कॉलेज आवंटित नहीं है तो आप रिफंड के लिए आवेदन कर सकते हो। और वैसे भी अगर आपने पांच हजार रुपए की राशि जमा करवा दी, बाईस हजार रुपए की राशि जमा करवा दी, फिर भी आपको कोई कॉलेज आवंटित नहीं है तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हो। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। और ये PTET Fees Refund के ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरे जाएंगे, तो भैया इसका जल्दी वीडियो जैसे ये प्रोसेस शुरू हो जाएगी ना, तो हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है ज्ञान कामना यूट्यूब चैनल, उस पर वीडियो है वो अपलोड कर दी जाएगी। जैसे वीडियो अपलोड हो जाएगी तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है वो भी अपडेट है वो कर दिया जाएगा। इसके अलावा PTET Fees Refund को लेके यदि आपके और भी कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। लेकिन चलते चलते मैं आपको कहना चाहूंगा, देखिए PTET Fees Refund के नियम के बारे में जानना है, दस्तावेज के बारे में आपको जानना है तो भैया हमारा जो दूसरा वीडियो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है वो देख लीजिएगा, पूरी प्रोसेस है ए से लेके जेड तक बताइए। अब जो Latest Update है इसमें दो परिवर्तन हुए, एक तो डेट का परिवर्तन हुआ है और एक ये जो बैंक अकाउंट वाली जो प्रोसेस है इसमें परिवर्तन हुआ, बाकी कुछ परिवर्तन नहीं है, नियम पुराने वाले ही हैं, शायद आप समझ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों में भी इस बात को वो शेयर कर दीजिएगा। और पीटीटी से संबंधित जो लेटेस्ट जो अपडेट है ना वो तो देखिए वैसे तो आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी है वो डाउनलोड कर सकते हो और हमारी वेबसाइट पर भी आप विजिट कर सकते हो और हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURU JI dot com है। लेकिन दोस्तों चलते चलते एक और जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए पीटीटी को लेके काफी सारी फेक वेबसाइट बनी हुई है। फेक तो मैं नहीं कहूंगा इनको, बिल्कुल, अ, जो पीटीटी के नाम को लेके बिल्कुल समान वेबसाइट मिली हुई है, लेकिन उनका जो डोमेन है वो थोड़ा अलग है। जैसे किसी का डॉट ओ आर जी हो गया, डॉट कॉम या डॉट इन, इस प्रकार से डोमेन में थोड़ा सा आपको परिवर्तन मिलेगा। तो ऐसे में फीस रिफंड के लिए आपको केवल और केवल पीटीटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है पीटीटी दो हजार बाईस डॉट कॉम और डॉट ओ आर जी वाली, इसी दो वेबसाइट के माध्यम से आपको आवेदन करना है। अन्य किसी भी वेबसाइट के द्वारा आपको आवेदन नहीं करना है, क्योंकि अगर आप आवेदन कर दोगे तो भैया आपकी फीस रिफंड नहीं होगी और फिर तो लफड़ा हो जाएगा। बस अगर आप समझ गए हैं तो अच्छी बात है, नहीं समझे तो कमेंट कर दीजिएगा। इसके अलावा यदि आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे वो पूछ लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे साथी वो इंस्टाग्राम से भी पूछते हैं, उनकी वहां पर भी मैं हेल्प करता हूं। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।